दोस्तों, नए साल में अगर आप चिकन बिजनेस स्टार्ट करने वाले हैं तो आज का video आपके लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि आज मैं बताऊंगा आपको किस तरह से आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं और कंपनी से किस तरह से करें और प्राइवेट किस तरह से करें, दोनों बातें करेंगे। और इसमें किस तरह से प्रॉफिट होती है, प्रॉफिट को लेकर भी बात करेंगे, किस तरह से आपको स्टार्ट करना चाहिए, कितने चिक्स से आपको जो है Farm स्टार्ट करना चाहिए, Farm कितना बड़ा होना चाहिए, Farm की लंबाई चौड़ाई क्या होनी चाहिए। तो युवा फ़ार्मर, जो नए फ़ार्मर हैं, उनके लिए ये video बहुत ही खास है, तो पूरा video ज़रूर देखिएगा। और साथ में मेरा Contact number होगा video के स्क्रीन पर, तो वहाँ से Contact number लेके आप मुझसे बात भी कर सकते हैं, बहुत सी जानकारी होगी। तो आइए आपको बताते हैं किस तरह से जो है आप चिकन Farm स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं प्राइवेट फार्मिंग की। इसमें किसी भी कंपनी का फार्मरों के ऊपर कोई भी दबाव नहीं होता है, लेकिन टोटल खर्चा जो है फार्मरों का होता है, चाहे वो चिक्स का हो या फिर फीड का हो। टोटल मैनेजमेंट जो है, टोटल खर्चा फार्मरों का ही होता है। और इसमें अगर आप चिक्स लेना चाह रहे हैं या फिर फीड लेना चाह रहे हैं तो आप अपने सिटी के पोल्ट्री डीलर से संपर्क कर सकते हैं, जो फीड की सप्लाई आपके क्षेत्र में करते हैं या फिर चिक्स की सप्लाई करते हैं। लेकिन जब भी अपने Farm में दोस्तों चिक्स डालें तो अच्छी कंपनी का ही चिक्स डालें और रजिस्टर्ड हैचरी से ही आप जो है चिक्स खरीदें। दोस्तों, अगर प्राइवेट फार्मिंग आप छोटे स्तर से कर रहे हैं तो आप छोटा Farm बनवा सकते हैं, और अगर बड़े स्तर से कर रहे हैं तो आप बड़ा Farm बनवा सकते हैं, जैसे कि 100 फीट लंबाई कर सकते हैं या फिर 150 फीट लंबाई कर सकते हैं। लेकिन शुरुआत आप कम चिक्स से ही करें, क्योंकि शुरू में आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी होती है। तो Farm आप कितना भी लंबा बनवा सकते हैं, लेकिन चिक्स कम से कम चिक्स से जो है अपना फार्मिंग स्टार्ट करें। तो छोटे स्तर से अगर शुरू करना चाहें तो Farm की लंबाई 50 फीट कर सकते हैं, लेकिन Farm की दिशा जो होगी, उसकी लंबाई जो होगी वो पूरब से पश्चिम दिशा में होगी। तो इस तरह से Farm अगर बनवाते हैं तो अच्छा Farm माना जाता है। कुछ ऐसे भी फ़ार्मर होते हैं जो कि उत्तर से दक्षिण लंबाई कर देते हैं, तो उसमें पूरा दिन जो है सीधी धूप रहती है और उस तरह से जो है Farm के अंदर जो है जो अमोनिया गैस या फिर जो भी चीज़ें हैं वो आसानी से बाहर नहीं निकल पाती, जिससे मोर्टेलिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो Farm की दिशा जो है उसकी लंबाई जो है पूरब से पश्चिम ही रखें और साइड की ऊंचाई आप 8 फीट कर सकते हैं, 8 फीट खुला छोड़ सकते हैं और बीच की ऊंचाई 12 से 14 फीट आप कर सकते हैं। यहाँ पे जो Farm देख रहे हैं इसमें साइड की ऊंचाई जो है साढ़े आठ फीट है और बीच की ऊंचाई 14 फीट है। तो इस तरह से भी Farm बनवा सकते हैं। इस Farm की लंबाई जो है 160 फीट लंबा है और 26 फीट अंदर अंदर से चौड़ा है। आप बगल में देखेंगे यहाँ पे तीन Farm एक साथ ही में बने हैं। ये Farm जो है सुगना कंपनी से चल रहा है। तो फ़ार्मर ने जब स्टार्ट किया था तो एक ही Farm उनका था, लेकिन अभी जो है बगल में देखेंगे वहाँ पर भी एक Farm है, बगल में साइड में भी एक Farm है, तो उनके पास अभी तीन Farm है। लेकिन आप युवा फ़ार्मर हैं या फिर नए फ़ार्मर हैं तो आप स्टार्टिंग एक ही Farm से करें दोस्तों। अगर आप पूरे Farm में लोहे की पाइपों के पिलर देते हैं और जो सेट होता है उसमें जो है पाइपें लगती हैं, लेकिन साइड में जो है अगर आप जो है लोहे की पाइप के पिलर देते हैं, दोनों साइड में जो है ईंट की दीवार देते हैं, तो इस तरह से Farm में जो है एक हज़ार स्क्वायर फीट बनवाने में एक लाख तक का खर्चा होता है। अगर आप चार हज़ार स्क्वायर फीट का Farm बनवा रहे हैं तो लगभग आपका चार लाख तक का खर्चा होता है। वहीं अगर सीमेंट के पिलर दे रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा खर्चा बढ़ जाता है। तो इस तरह से जो है Farm में खर्चा आता है दोस्तों, और आप समझ सकते हैं किस तरह से आपको Farm बनवाना है, कितना बड़ा आपको Farm बनवाना है। तो आप मान सकते हैं कि एक हज़ार स्क्वायर फीट का अगर आप Farm बनवा रहे हैं पक्का, जो कि सीमेंट की चद्दरें होंगी या फिर लोहे की पाइपें होंगी, साइड में जो है पिलर भी उसका लोहे की पाइपों का होगा, तो एक हज़ार स्क्वायर फीट में जो है एक लाख तक का खर्चा आपका आ जाता है। दोस्तों इसमें ईंट की दीवार की बात करें तो पूरब की जो दीवार होती है और पश्चिम की जो दीवार होती है उसे ईंट का बनाया जाता है। बाकी पूरे Farm में जो साइड में होता है उसमें जो है लोहे की पाइप लगाया जाता है ताकि Farm जो है काफ़ी मजबूत रहे। अगर आप पिलर दे के दोनों साइड में दीवार करते हैं तो ये Farm आपका बहुत ही मजबूत होता है। तो जब भी Farm बनाए दोस्तों तो अपने क्षेत्र में भी आप जो है विजिट करें, फार्मों पे विजिट करें, आप देखें किस तरह से जो है लोग Farm बनवा रहे हैं। लेकिन Farm बनवाएँ तो साइड में जो है आठ फीट, दोनों साइड में जो है आठ फीट खुला छोड़ें, वहीं बीच की ऊंचाई जो है आप बारह से चौदह फीट करें, साइड की ऊंचाई आप आठ फीट करें। लंबाई मैंने आपको बता दिया है, पूरब से पश्चिम जो है आपके Farm की लंबाई होगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कंपनी के साथ में किस तरह से जो है आप फार्मिंग कर सकते हैं, किस तरह से कंपनी से जुड़ सकते हैं और किस तरह से आप पता कर सकते हैं कि आपके सिटी में जो है कंपनी का ऑफिस है कि नहीं है। तो कंपनी के साथ में करने के लिए दोस्तों अगर फार्मिंग करना चाह रहे हैं तो उसके लिए एक मानक होता है किस तरह से आपको Farm बनवाना है और कंपनी के ऑफिस की दूरी के हिसाब से आपका Farm होता है। अगर आपके आसपास उसी कंपनी से कई Farm चल रहे हैं तो आप छोटा Farm बनवा सकते हैं, लेकिन एक Farm है या फिर दो Farm है जो कि उसकी दूरी आपके Farm से काफ़ी ज़्यादा है तो आपको थोड़ा सा बड़ा Farm बनवाना होता है। कंपनी के मानक के अनुसार जो है आपको चलना होता है। तो जब भी आप कंपनी से स्टार्ट करें तो कंपनी के ऑफिस पे जाके जब संपर्क करें और अपने क्षेत्र में उन लोगों को विजिट कराएं, तभी आप जो है Farm बनाएं, क्योंकि वो लोग जिस तरह से बताते हैं Farm उसी टाइप का होता है दोस्तों, लेकिन उसकी लंबाई किस तरह से जो है वो चिक्स देते हैं आपको, कितने चिक्स से आप स्टार्टिंग जो है करने वाले हैं या फिर कंपनी कितने चिक्स से आपको स्टार्ट करने के लिए जो है सलाह देती है, तो उसी तरह से उसकी लंबाई होती है, उसी तरह से जो है Farm बनता है। लेकिन Farm का जो है साइज जिस तरह से प्राइवेट में Farm होता है उसी तरह से जो है कंपनी में भी Farm होता है। केवल जो है फ़र्क जो होता है वो लंबाई का, स्क्वायर फीट का, क्योंकि वो जो है दो हज़ार या फिर तीन हज़ार चिक्स से जो है फार्मिंग स्टार्ट कराती हैं कंपनियां। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा बड़े Farm की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप जब कंपनी के ऑफिस पे जाके संपर्क करें तभी आप जो है Farm बनाएं। आप ज़मीन पसंद कर सकते हैं, चूज़ कर सकते हैं कहाँ पे आपको Farm बनाना है, और कंपनी वालों को वहाँ पे जो है आप विजिट करके उन लोगों को अपने जो है जहाँ पे आपका खेत है या फिर जहाँ पे ज़मीन है वहाँ पे विजिट करा सकते हैं। दोस्तों कंपनी के साथ में जुड़ने के लिए आपको एक गारंटर की ज़रूरत होती है। अगर आप सुगना से कर रहे हैं तो सुगना से जो Farm चला रहा है उसे आपको गारंटर बनाना होता है। अगर आपके पास कोई भी गारंटर नहीं है तो आप किसी जो है लिमिटेड या फिर जो है आ, किसी कर्मचारी को जो है अपना गारंटर बना सकते हैं, अगर कंपनी अलाउ करती है, मांगती है तो। अगर आप कंपनी से संपर्क करते हैं तो वो किसी न किसी को जो है गारंटर बना देता है जो आपके क्षेत्र में जो है Farm फार्मिंग कर रहे हैं, या जिस कंपनी से अगर आप किसी भी कंपनी से कर रहे हैं तो आपको गारंटर की ज़रूरत होती है, चाहे वो आईबी हो या फिर सुगना हो या शालीमार हो या फिर प्रीमियम हो या फिर आपके क्षेत्र में जो भी कंपनियां काम करती हैं। दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखना है कि कभी जो है कंपनी आपसे पहले पैसे की डिमांड नहीं करती है, कभी भी डिमांड नहीं करती है। तो अगर कोई कंपनी आपसे पैसे का डिमांड कर रहा है तो आप उस कंपनी को फ्रॉड भी मान सकते हैं, क्योंकि कंपनियां जो है पैसे का डिमांड नहीं करती हैं। हाँ, उसमें जो है आपको जो, जो भी चीज़ें हैं, जैसे मान लीजिए आपको फ़ोटो लेना है या फ़ोटो देना है या फिर जो भी कागज़ है फ़ोटो स्टेट कराना है, इसका सबका खर्चा आता है या फिर आने जाने का खर्चा थोड़ा सा होता है, लेकिन कंपनियां जो है पैसे का डिमांड आपसे बिल्कुल नहीं करती हैं। तो इस तरह से अगर आपको कोई कंपनी मिल रहा है जो आपसे पैसे का डिमांड कर रहा है तो उस कंपनी से आप बिल्कुल ना जुड़ें और अपने क्षेत्र में आप विजिट करें, आप देखें कि हमारे क्षेत्र में जो Farmer है वो किस किस कंपनी से कर रहे हैं और कितने दिनों से कर रहे हैं। तो Farmer से आप जो है पता कर सकते हैं जो आपके क्षेत्र में कंपनी से फार्मिंग चला रहे हैं, उनसे ऑफिस का पता कर सकते हैं आपके शहर में, या फिर आप गूगल पे जाके जो है जिस कंपनी से करना चाह रहे हैं उस कंपनी का नाम लिख के आप Contact number और अपना एड्रेस लिख के आप उनका जो है अपने क्षेत्र में जो ऑफिस है उसका Contact number गूगल पे भी जाके ले सकते हैं, या फिर हेड ब्रांच का भी जो है आप Contact number लेके आप बात कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं कि क्या आपके शहर में जो है कंपनी का ऑफिस है या नहीं है। तो इस तरह से आपको Contact number मिल जाता है। दोस्तों जब आप कंपनी के साथ में जुड़ के Farm चला रहे हैं तो कंपनी आपको चिक्स और फीड, इसके साथ में कुछ दवाएं जो है आपको देती हैं। बाकी फार्मिंग का खर्चा, जो Farm का खर्चा होता है वो आप ही का होता है, उसमें ड्रिंकर, फीडर या फिर पानी की व्यवस्था कराना, ये सब टोटल फार्मरों का होता है। आपको केवल जो है फीड और चिक्स, कुछ दवाएँ जो है आपको मिलती हैं और इसमें जो है पैंतीस से चालीस दिनों में आपको देख रेख करनी होती है। प्रति किलो अगर प्रॉफिट की बात करें तो इसमें प्रति किलो के हिसाब से जो है आपको अगर अच्छी तैयारी है तो आपको आठ से नौ रुपये या फिर दस रुपये, अगर तैयारी थोड़ा अच्छा नहीं है या फिर जो है तैयारी उस तरह से नहीं आ पाता है तो आपको जो है छः रुपये या फिर साढ़े पाँच रुपये जो है प्रति किलो के हिसाब से मिलता है। अगर एक मुर्गे की बात करें, अगर आपको अच्छी तैयारी है, नौ रुपये मिल रहे हैं तो एक मुर्गे पे जो है आपको अट्ठारह रुपये मिल जाते हैं, क्योंकि एक मुर्गा जो है दो के जी का होता है। तो इसमें तैयारी के ऊपर होता है, अगर आपकी अच्छी तैयारी है उतना ही आपको प्रॉफिट जो है इसमें मिलता है। अगर बहुत ज़्यादा आपका जो है तैयारी अच्छी नहीं है तो आपको छः रुपये या फिर साढ़े पाँच रुपये, सात रुपये इस तरह से मिलते हैं। लेकिन अच्छी तैयारी है तो आपको अच्छा खासा प्रॉफिट इसमें मिलता है। लेकिन इसमें दोस्तों क्या होता है कि फार्मरों का जो है लॉस नहीं होता, घाटा नहीं होता है, कुछ ना कुछ जो है आपको कंपनी से मिल ही जाता है। लेकिन अगर आप कंपनी से कर रहे हैं दोस्तों तो एक आपके ऊपर एक प्रेशर होता है कंपनी का, उसके सुपरवाइज़र जो है आपके Farm पे पर डे आते हैं, विजिट करते हैं और जो भी चीज़ें बताते हैं उस तरह से आपको करना होता है। तो प्राइवेट में कंपनी में कौन सा आपको अच्छा लगा, क्योंकि दोनों टाइप की हमने बातें आपको बताई, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, आप बता सकते हैं किस तरह से आप फार्मिंग जो है करना चाह रहे हैं। तो आशा करता हूँ ये Video आपको दोस्तों पसंद आया होगा। Video देखने के लिए आपको बहुत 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 धन्यवाद। नमस्कार।